उत्तर प्रदेश में छठे चरण का मतदान लगातार जारी है और इन सब के बीच Ambedkar Nagar जिला ऐसा है जो इस बार सबसे हॉट सीटों में शुमार है। खास बात करें तो कटेहरी जो सीट है इस पर Lalji Verma जी जो है वो चुनावी मैदान में है। इस बार आप चुनावी मैदान में हैं, क्या आपको लग रहा है कितना जनता जो है आपको पसंद करेगी Samajwadi Party कुनबे में जाने के बाद?
इस समय Samajwadi Party की और विशेष रूप से श्री अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाने की लहर चल रही है।
2019 में बसपा और सपा गठबंधन हुआ था, लेकिन उस बार बसपा का जो वोट है वो सपा को ट्रांसफर नहीं हो पाया था। तो क्या इस बार जो है आप लोग चूंकि स्थानीय नेता हैं, बड़े नेता हैं, बसपा के बहुत लंबे समय तक जो है आप लोगों ने Ambedkar Nagar में एक छत्र जो है बसपा को जितवाया था, तो क्या लगता है कि इस बार आपका वोट जो है, जो बसपा का वोट था, वो आप लोग के साथ Samajwadi Party में चला जाएगा?
नहीं, सारा वोट तो कभी किसी का नहीं जाता, लेकिन जो आम जनता जब एक निर्णय लेती है, इस बार जनता का निर्णय है, कोई पार्टी का नहीं बल्कि जनता का निर्णय है कि भारतीय जनता पार्टी के कुशासन को मिटाने के लिए।
अच्छा, आपका आखिरी सवाल, आपका असली प्रतिद्वंदी कौन है, भाजपा या बसपा?
मेरे समझ से बहुत अंतर है और सपा के मुकाबले भाजपा या बसपा दोनों टिक नहीं पा रहे हैं। ये दोनों आपस में दूसरे और तीसरे स्थान की लड़ाई लड़ रहे हैं।
तो फिलहाल कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में छठे चरण का मतदान लगातार जारी है और इस बीच Ambedkar Nagar सीट पर सभी की निगाहें हैं, क्योंकि इस बार बसपा के जो बड़े दिग्गज थे वो Samajwadi Party के खेमे में हैं और इस बार उनकी प्रतिष्ठा दांव पर लगी है।